वर्डप्रेस कैसे शुरू करें? इस वीडियो में मैं समीक्षा करूँगा। वेबसाइट होस्टिंग। गूगल मुफ्त वेबसाइट होस्टिंग प्रदान करता है। मेरे पास गूगल पर मुफ्त वेबसाइट होस्टिंग कैसे सेट करें, इस पर एक वीडियो है। हालांकि यह वीडियो केवल अंग्रेजी, फ्रेंच, जर्मन, इतालवी, स्पेनिश, पुर्तगाली, कोरियाई और हिंदी में है। मैंने इस वीडियो को रूसी या चीनी में अनुवाद नहीं किया। WordPress, WordPress login page, WordPress की स्थापना, वर्डप्रेस थीम, पेज बिल्डर्स, विषयों को कैसे जोड़ें, अपडेट करें और हटाएं, प्लगइन्स को कैसे जोड़ें, अपडेट करें और हटाएं, वर्डप्रेस मीडिया लाइब्रेरी, पेज और पोस्ट, पेज बिल्डर जिसे Elementor कहा जाता है, और वेबसाइट ईमेल। अमेज़न मुफ्त वेबसाइट ईमेल प्रदान करता है। आपने पहली बार वर्डप्रेस खोला और यह भारी लगता है, आप खो जाते हैं। चिंता मत करो, पूरी दुनिया में लाखों लोग हर दिन पहली बार वेबसाइट बनाते हैं। वर्डप्रेस, वेबसाइट निर्माण, वीडियो बनाना, संगीत बनाना, यह सब सामान आसान है। कुछ को आपको यह दिखाने के लिए किसी की आवश्यकता है कि कैसे शुरू किया जाए। इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने दम पर बाकी सब कुछ समझने में सक्षम होंगे। मैं अतिशयोक्ति नहीं कर रहा हूँ जब मैं कहता हूँ कि दो हफ्तों में एक महीने के लिए आप इस सामान पर एक समर्थक हो जाएगा। इस वीडियो का अंग्रेजी से अनुवाद किया गया है। हालांकि वर्डप्रेस में भाषा सेटिंग को बदलने के लिए सेटिंग्स में जाएं और सामान्य पर क्लिक करें। इसके बाद साइट लैंग्वेज पर क्लिक करें। अब उस भाषा को चुनें जिसमें आप अपनी वेबसाइट बनाना चाहते हैं। आप वर्डप्रेस को किसी भी भाषा में बदल सकते हैं, जैसे कोरियाई या अरबी।
नंबर एक बात मैं आपको बताना चाहिए कि वह है, वहाँ एक बहुत तुम मुफ्त के लिए प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए इससे पहले कि आप कुछ भी खरीदे पहले इंटरनेट WordPress डॉट ओ आर जी या वर्डप्रेस डॉट कॉम खोजें और आप इसे मुफ्त में खोजने में सक्षम हो सकते हैं। प्लगइन के कुछ समर्थक संस्करण लागत पर क्या प्रदान करते हैं, कुछ अन्य प्लगइन मुफ्त में एक ही चीज प्रदान करते हैं। WordPress dot O R G WordPress dot com से अलग है। वर्डप्रेस डॉट ओ आर जी वह जगह है जहां आप प्लगइन्स, थीम और टेक सपोर्ट पाने के लिए जाते हैं। वर्डप्रेस डॉट कॉम आपकी वेबसाइट के लिए वेबसाइट होस्टिंग, डोमेन और कई अन्य सेवाएं प्रदान करता है। वेबसाइट होस्टिंग। कई लोग GoDaddy के साथ शुरू होंगे या किसी अन्य होस्टिंग प्रदाता में, जैसे साइटग्राउंड। ये सभी में एक होस्टिंग प्रदाता हो रहे हैं। वे आपकी वेबसाइट की ज़रूरतों, डोमेन, एक पृष्ठ बिल्डर, विषयों, ईमेल भेजने की आपकी वेबसाइट की क्षमता और डोमेन नाम, ईमेल खाता सहित सब कुछ प्रदान करते हैं। हालांकि ऑल इन वन होस्टिंग प्रदाताओं को होस्टिंग साझा किया जाता है। इसका मूल रूप से मतलब है कि टॉम की वेबसाइट इतने सारे संसाधनों का उपयोग कर रही है कि मेरी वेबसाइट को सही ढंग से चलाने के लिए पर्याप्त संसाधन नहीं बचे हैं। साझा संसाधनों का मतलब है सीपीयू साझा किया गया है और साझा आईपी पता है। इसके अलावा आप एक महीने में एक से पाँच डॉलर के लिए एक ऑल इन वन होस्टिंग प्राप्त कर सकते हैं, जैसे आईनॉस dot com, blue host dot com या होस्ट गेटोर। मैंने कभी भी इन प्रदाताओं का उपयोग नहीं किया है, इसलिए मुझे नहीं पता कि उनका समर्थन कैसा है। हालांकि इससे पहले कि आप इन सेवाओं में से किसी एक के साथ साइन अप करें, सीपीयू को देखें जो वे प्रदान कर रहे हैं।
कुछ एक छोटा सीपीयू प्रदान कर रहे हैं और कुछ प्लगइन्स जैसे पेज बिल्डर्स और सुरक्षा प्लगइन्स को सही ढंग से चलाने के लिए एक बड़ा सीपीयू की आवश्यकता होती है। इसके अलावा कुछ कम कीमत की पेशकश करेंगे, लेकिन एक साल के बाद कीमत लागत से तीन गुना तक कूद जाएगी। GoDaddy को बहुत समर्थन है। इस वजह से आप जो भी वेबसाइट बनाना चाहते हैं, यदि आप GoDaddy का उपयोग करते हैं तो आप अपनी वेबसाइट को लगभग तीन सप्ताह में चला सकते हैं। मैं नीचे दिए गए विवरण में GoDaddy का लिंक डाल दूंगा। WordPress डॉट कॉम एक all in one website hosting provider है। मैं नहीं जानता कि उनका समर्थन कैसा है, क्योंकि मैंने कभी उनका इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन मैंने केवल उनके बारे में वास्तव में अच्छी बातें सुनी हैं। गूगल कार्यक्षेत्र, गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म और अमेज़न AWS वेबसाइट होस्टिंग और आपकी वेबसाइट के लिए बहुत सारी अन्य सेवाएं प्रदान करते हैं। हालांकि गूगल और अमेज़न ईमेल भेजने की क्षमता के साथ अपनी वेबसाइट प्रदान नहीं करते। आपको इसे अमेज़न AWS, SES, Google कार्यक्षेत्र या किसी अन्य ईमेल प्रदाता के माध्यम से अलग से स्थापित करना होगा। आपकी वेबसाइट की ईमेल भेजने की क्षमता बहुत महत्वपूर्ण है। मैं वीडियो में बाद में और अधिक विस्तार से इसकी समीक्षा करूंगा। गूगल मुफ्त वेबसाइट होस्टिंग प्राप्त करने के दो अलग-अलग तरीके प्रदान करता है। आप गूगल कार्यक्षेत्र या गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म पर मुफ्त वेबसाइट होस्टिंग प्राप्त कर सकते हैं। मैं गूगल क्लाउड प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल कर रहा हूं और मैं महीने में 26% का भुगतान कर रहा हूं। गूगल का फ्री प्लान टेस्टिंग के लिए अच्छा है, जो एक छोटी से लेकर मिड साइज वेबसाइट है। जब मेरी वेबसाइट पैसा बनाना शुरू कर देगी, तो मैं या तो गूगल की भुगतान की गई सेवा में अपग्रेड करूंगा या इसे फिर से स्थानांतरित कर दूंगा। गूगल की भुगतान की गई योजनाओं के लिए आप केवल आपके द्वारा उपयोग किए गए संसाधनों के लिए भुगतान करते हैं और केवल उस समय के लिए जब आपने उनका उपयोग किया था। इसका मतलब यह है कि जिन घंटों में आपके पास कोई आगंतुक नहीं है, आप लगभग कुछ भी भुगतान नहीं करते हैं, और जब आपके पास आगंतुक होते हैं तो आप केवल अपनी वेबसाइट के उपयोग किए जाने वाले संसाधनों के लिए भुगतान करते हैं।
गूगल सब कुछ घंटों से टूट जाता है, न कि दिनों से। अन्य वेबसाइट होस्टिंग प्रदाताओं के साथ आप एक फ्लैट शुल्क का भुगतान करते हैं, जिसका अर्थ है कि यदि आपके पास कोई आगंतुक है या नहीं है तो आप भुगतान करते हैं। हालाँकि गूगल होस्टिंग कोई ईमेल सेवा प्रदान नहीं करता है। इसके लिए आपको अलग से भुगतान करना होगा। गूगल का फ्री प्लान रैम सिर्फ 600 मेगाबाइट का है। बहुत सारे प्लगइन्स हैं जो 600 मेगाबाइट पर सही ढंग से काम नहीं करते हैं। गूगल कोई सहायता प्रदान नहीं करता है। आप एक महीने में 300 अमेरिकी डॉलर या 15,000 अमेरिकी डॉलर एक साल के लिए एक वास्तविक व्यक्ति के लिए ईमेल द्वारा समर्थन प्राप्त कर सकते हैं। अमेज़न एडब्ल्यूएस के बारे में 5 से 20 डॉलर एक महीने के लिए वेबसाइट की मेज़बानी प्रदान करता है। हालाँकि ज़्यादातर के लिए जो इस सामान के लिए नए हैं, अमेज़न बहुत भ्रामक हो सकता है। हालाँकि अमेज़न एडब्ल्यूएस से अपने पैसे का सबसे बनाता है और नहीं अमेज़न इंटरनेट की दुकान। इस प्रकार एडब्ल्यूएस बहुत लोकप्रिय है। माइक्रोसॉफ्ट नीला और आईबीएम क्लाउड वेबसाइट होस्टिंग प्रदान करते हैं और गूगल की तरह वे डेवलपर्स के लिए बनाए जाते हैं। और इस वजह से वे भ्रमित किया जा सकता है। वर्डप्रेस। विषय। पेज बिल्डर्स। हालाँकि वर्डप्रेस केवल आपको अपनी वेबसाइट बनाने के लिए नींव, कंक्रीट स्लैब देता है। विषय आपको फर्श, छत और दीवारों को देता है। पृष्ठ बिल्डर आपको कमरे और सजावट देता है। वेबसाइट बनाने के लिए आपको सभी तीन की आवश्यकता है। ये वर्डप्रेस थीम हैं। वर्डप्रेस एक विषय और एक पृष्ठ बिल्डर के साथ आता है, लेकिन वे सीमित हैं। आप सिर्फ वर्डप्रेस विषयों का उपयोग करने तक ही सीमित नहीं हैं। सबसे ऊपर क्लिक करें, नई थीम जोड़ें। अन्य रचनाकारों से सैकड़ों मुफ्त विषय हैं। आप यहाँ जो भी विषय देखते हैं, वे सभी स्वतंत्र हैं।
यह वर्डप्रेस पेज बिल्डर है। थीम और पेज बिल्डर जो वर्डप्रेस के साथ आता है, एक वेबसाइट बनाने के लिए ठीक है जो एक समाचार पत्र के समान है, जिसे ब्लॉग कहा जाता है। इसके अलावा अतिरिक्त प्लगइन्स के बिना, जिसके लिए आपको भुगतान करना होगा, वे सीमित होते हैं जब यह शैली, भड़कना, रंग, आपकी विशिष्टता की बात आती है। यही कारण है कि कई एक पृष्ठ बिल्डर का उपयोग करते हैं। एक पेज बिल्डर आपको अधिक कार्य और नियंत्रण देता है। वे आपको अपनी वेबसाइट को डिज़ाइन करने की अनुमति देते हैं जिस तरह से आपने इसे अनुरूप किया था। मैं Elementor नामक पेज बिल्डर का उपयोग करता हूँ। मुफ्त संस्करण आपकी पूरी वेबसाइट बना सकता है। बहुत सारे महान पृष्ठ बिल्डर हैं और उन सभी के पास अपने अच्छे अंक और बुरे बिंदु हैं। कई अलग-अलग प्रकार के पेज बिल्डर्स हैं, जैसे सामान्य सभी एक में, सदस्यता, रूप, संगीत, उत्पाद आदि। इसके अलावा कुछ पेज बिल्डरों में एड-ऑन होते हैं जो आपको सदस्यता, रूप, संगीत डाउनलोड, वीडियो डाउनलोड आदि बनाने की अनुमति देते हैं। हालाँकि पेज बिल्डर जो कई के साथ शुरू होता है वह दिवी, ब्रिजी या Elementor हैं। ये सभी एक में सामान्य हैं, जिसका अर्थ है कि वे आपकी पूरी वेबसाइट बना सकते हैं। आप अपनी वेबसाइट के लिए जो भी पेज बिल्डर उपयोग करते हैं वह वह है जिसे आपको अपनी पूरी वेबसाइट बनाने के लिए रहना चाहिए। दिवी और ब्रिजी सीखना बहुत आसान है।
Elementor Divi और ब्रिजी के रूप में सीखना उतना आसान नहीं है। हालांकि Elementor अधिक सुविधाएं प्रदान करता है और आपको अधिक जटिल डिज़ाइन बनाने की अनुमति देता है। कुछ वेबसाइट होस्टिंग कंपनियों का अपना पेज बिल्डर है। WordPress लॉगिन पेज। किसी भी वर्डप्रेस वेबसाइट पर लॉगिन करने के लिए सभी को वेबसाइट के पते के पीछे स्लैश डब्ल्यू पी एडमिन जोड़ना है। हालांकि अगर वे लॉगिन पृष्ठ नहीं मिल सकता है तो वे अंदर नहीं तोड़ सकते हैं। डब्ल्यू पी छुपा लॉगिन नामक प्लगइन स्लैश डब्ल्यू पी व्यवस्थापक दूर ले जाता है और आप अपनी जगह में किसी भी शब्द डाल देते हैं। कृपया सुरक्षा प्लगइन्स स्थापित करने के तरीके को जानने के लिए वेबसाइट सुरक्षा पर मेरा वीडियो देखें। अब वर्डप्रेस में लॉग इन करें। वर्डप्रेस की स्थापना। बाईं ओर जाएं और सेटिंग्स में जाएं, फिर सामान्य हो जाएं। शीर्ष पर जहां यह साइट शीर्षक कहते हैं और टैगलाइन कुछ जनता देखता होगा। यह जनता को बताता है कि आपकी वेबसाइट किस बारे में है और आपकी वेबसाइट का नाम। उदाहरण के लिए, अगर मैं अपने वेब ब्राउज़र में जाता हूं और इतिहास दिखाता हूं, तो इसे उन वेबसाइटों के नाम दिखाना चाहिए जो मैंने देखी थी। तो आप इस पृष्ठ पर क्या डाल महत्वपूर्ण हो सकता है। देखो जहां यह कहते हैं प्रशासन ईमेल पता। यदि आपके पास डोमेन नाम का ईमेल खाता है या आपके डीएनएस रिकॉर्ड में एमएक्स रिकॉर्ड जोड़े गए हैं, तो आपकी वेबसाइट को ईमेल भेजने की क्षमता नहीं देता है। आपको अपनी वेबसाइट को ईमेल भेजने की क्षमता देने के लिए एक प्लगइन स्थापित करना होगा। यदि आपकी होस्टिंग एक ऑल इन वन होस्टिंग प्रदाता जैसे GoDaddy या साइटग्राउंड के साथ है, तो आपकी वेबसाइट के पास ईमेल भेजने की क्षमता होनी चाहिए। मैं इस वीडियो में बाद में और अधिक विस्तार से इस विषय की समीक्षा करेंगे। पढ़ने के नाम पर अनुभाग के तहत यह पृष्ठ वह जगह है जहां आप वर्डप्रेस को बताते हैं कि होम पेज या लैंडिंग पेज कौन से पेज या पोस्ट होगा।
गोपनीयता नामक अनुभाग के तहत यह पृष्ठ वह जगह है जहां आप वर्डप्रेस को बताते हैं कि गोपनीयता नीति पृष्ठ कौन से पृष्ठ या पोस्ट होगा। यदि आप कुछ भी बेचने के लिए अपनी वेबसाइट का उपयोग करना चाहते हैं तो आपके पास गोपनीयता नीति पृष्ठ होना चाहिए। कैलिफोर्निया इंटरनेशनल लॉ, गूगल के एडसेंस, अमेजन एडब्ल्यूएस, ACS सभी एक गोपनीयता नीति पृष्ठ की आवश्यकता है। मैं वीडियो में बाद में और अधिक विस्तार से इसकी समीक्षा करूंगा, ईमेल नामक अनुभाग में। जब आप अपनी वेबसाइट बनाते हैं तो आप ज़्यादातर पोस्ट बनाना चाहते हैं, न कि पृष्ठों को। वे दोनों एक ही तरह से काम करते हैं, लेकिन पोस्ट में ऐसी विशेषताएं हैं जो खोज इंजनों में मदद करेंगी। अब दाईं ओर लेबल सेटिंग्स पर टैब पर जाएं और फिर परमालिंक पर जाएं। पोस्ट नाम लेबल किए गए टैब पर क्लिक करें और फिर सेव पर क्लिक करें। पोस्ट नेम वह फॉर्म है जिसका इस्तेमाल ज़्यादातर वेबसाइट्स करती हैं, क्योंकि यह एड्रेस बार में वेबसाइट पेज का विवरण देती है। डैशबोर्ड के नीचे शीर्ष पर जाएं और घर पर क्लिक करें। यह वर्डप्रेस डैशबोर्ड है। यदि आप शीर्ष पर आइकन पर क्लिक करते हैं तो आपको विकल्प देंगे कि आप डैशबोर्ड क्या दिखाना चाहते हैं। डैशबोर्ड आपको अपनी वेबसाइट, प्लगइन्स और वर्डप्रेस के बारे में जानकारी प्रदान करेगा, जैसे वर्डप्रेस का कौन से संस्करण स्थापित किया गया है, सुरक्षा प्लगइन्स सूचनाएं और भी बहुत कुछ। इसके बाद बाईं ओर वापस जाएं और अपडेट पर क्लिक करें। यह पृष्ठ आपको बताएगा कि क्या वर्डप्रेस को अपडेट करने की आवश्यकता है, यदि प्लगइन्स और विषयों को अपडेट करने की आवश्यकता है। यदि उन्हें अपडेट करने की आवश्यकता है तो आप उन्हें यहाँ अपडेट कर सकते हैं। मीडिया लाइब्रेरी। बाईं ओर जाएं और मीडिया पर क्लिक करें। यह वह जगह है जहां आप अपनी वेबसाइट पर उपयोग की जाने वाली छवियों, ध्वनि फाइलों, पीडीएफ, एमएस शब्द, एमएस एक्सेल और अन्य दस्तावेजों को अपलोड और संग्रहीत करते हैं। मीडिया लाइब्रेरी में वीडियो अपलोड और स्टोर न करें।
वीडियो बहुत सारे बैंडविड्थ खाते हैं और वे आपकी वेबसाइट को धीमा कर सकते हैं। कोई होस्टिंग कंपनी या सीडीएन असीमित मात्रा में बैंडविड्थ प्रदान नहीं करता है। बैंडविड्थ की अपनी आवंटित राशि पर जाने से आपको अतिरिक्त पैसा खर्च होगा। यदि आप अपनी वेबसाइट से सीधे वीडियो परोसते हैं तो इसका मतलब है कि आप जल्दी से अपनी आवंटित राशि बैंडविड्थ पर जाएँगे। कुछ होस्टिंग कंपनियाँ आपकी वेबसाइट को अस्थायी रूप से बंद कर देंगी। इसके अलावा अन्य वेबसाइटें आपके वीडियो से लिंक होंगी ताकि आपकी वेबसाइट पर आपके वीडियो दिखाई जा सके, जबकि एक ही समय में अपने बैंडविड्थ का उपयोग करके इसे करने के लिए पैसे बचाने के लिए। इस प्रकार आप पा सकते हैं कि आपके पास केवल 10 आगंतुक थे, लेकिन आप सैकड़ों आगंतुकों के लिए बैंडविड्थ का भुगतान कर रहे हैं। मैं एक वेबसाइट पर वीडियो जोड़ने के तरीके पर एक वीडियो बनाऊँगा जहाँ कोई भी आपका वीडियो चुराने या आपके वीडियो से लिंक करने में सक्षम नहीं होगा। अगर आप किसी इमेज या साउंड फाइल पर क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि टाइटल और डिस्क्रिप्शन की जानकारी कहाँ से जोड़नी है। आप यह सब जानकारी भरना चाहते हैं क्योंकि जब लोग जानकारी खोजते हैं तो छवियाँ उन्हें सीधे आपकी वेबसाइट पर ला सकती हैं। उदाहरण के लिए, मैं काले बिल्लियों में टाइप करता हूँ। फिर मैं ऊपर जाकर छवियों पर क्लिक करता हूँ और फिर मैं छवि पर क्लिक करता हूँ। छवि मुझे सीधे वेबसाइट पर ले गई। अब नए ऐड पर क्लिक करें। आप एक बार में एक फाइल या एक बार में बहुत सारी फाइलें अपलोड कर सकते हैं। यदि आपके पास बहुत सारी छवियाँ हैं या विभिन्न प्रकार की मीडिया फाइलें हैं, तो मीडिया लाइब्रेरी फाइल आयोजक प्लगइन का उपयोग करें। उदाहरण के लिए, मैं इस मीडिया लाइब्रेरी फाइल आयोजक प्लगइन का उपयोग एक फोल्डर बनाने के लिए करता हूँ जिसमें केवल पृष्ठभूमि छवियाँ हैं और एक अन्य फोल्डर जिसमें केवल पीडीएफ है। प्लगइन का मैं उपयोग करता हूँ जिसे हैप्पी फाइलें कहा जाता है, लेकिन कई मीडिया लाइब्रेरी फाइल आयोजक प्लगइन्स हैं।
विषयों को कैसे जोड़ें, अपडेट करें और हटाएं। एक थीम जोड़ने के लिए बस उस पर क्लिक करें और इंस्टॉल पर क्लिक करें, फिर एक्टिवेट पर क्लिक करें। क्योंकि इसके साथ काम करना आसान है और इसमें अच्छी सुरक्षा है। एस्ट्रा थीम बहुत लोकप्रिय थीम है। अब ऊपर जाकर ऑटो अपडेट्स पर क्लिक करें। ऑटो अपडेट 100 समय के प्रीसेंट काम नहीं करते हैं, इसलिए आपको मैनुअल अपडेट करना होगा। हालांकि यह बहुत महत्वपूर्ण है कि आप उन सभी विषयों को हटा दें जिनका आप उपयोग नहीं कर रहे हैं, या आप पाएंगे कि आपकी वेबसाइट हैक कर ली गई है। अप्रयुक्त विषयों और प्लगइन्स हैकर्स को आपकी वेबसाइट में पिछले दरवाजे से देते हैं। कृपया मेरा वीडियो बुलाया देखें। हैकर्स को यूजर की ID, password, DDoS attack, login page, automatic logout को छिपाने से रोकें। किसी थीम को डिलीट करने के लिए बस उस पर क्लिक करें और नीचे क्लिक डिलीट करें। प्लगइन्स को कैसे जोड़ें, अपडेट करें और हटाएं। प्लगइन जोड़ना। प्लगइन्स पर जाएं, फिर विज्ञापन पर क्लिक करें। अब आप जिस प्लगइन को जोड़ना चाहते हैं उसके नाम पर टाइप करें। फिर अब इंस्टॉल पर क्लिक करें और सक्रिय करें। इसके अलावा आप एक बार में सभी प्लगइन्स को अपडेट कर सकते हैं। प्लगइन पेज पर शीर्ष पर बॉक्स की जांच करें। फिर बल्क एक्शन पर क्लिक करें, फिर आपके द्वारा उपयोग की जाने वाली बल्क कार्रवाई पर क्लिक करें और यह कार्रवाई को सभी प्लगइन्स पर लागू करेगा। जैसे सभी प्लगइन्स के लिए ऑटो अपडेट सक्षम करें।
हालांकि, आप एक समय में प्रत्येक प्लगइन को अपडेट कर सकते हैं या चयनित सभी प्लगइन को हटा दें। जैसे कि आप जिन विषयों का उपयोग नहीं कर रहे हैं, उनके साथ आप जिन प्लगइन्स का उपयोग नहीं कर रहे हैं, वे हैकर्स को आपकी वेबसाइट में सेंध लगाने का एक तरीका देंगे। इसका कारण यह है कि ये प्लगइन्स अपने निर्माता के साथ संवाद करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं और इस प्रकार प्रमाणीकरण के लिए नहीं पूछ रहे हैं। इसलिए हैकर्स अपना ऑथेंटिकेशन जोड़ने की कोशिश कर सकते हैं। इस प्रकार आपको उन सभी प्लगइन्स और थीम को हटाना होगा जिनका आप उपयोग नहीं कर रहे हैं। पेज और पोस्ट। आप ज़्यादातर पोस्ट बनाना चाहते हैं, न कि पेज, क्योंकि पोस्ट एसईओ के लिए सुविधाएं प्रदान करते हैं जो पृष्ठ प्रदान नहीं करते हैं। उदाहरण के लिए, जब आप काले बिल्लियों में टाइप करते हैं तो गूगल आपको काली बिल्लियों के लिए लिस्टिंग दिखाता है। प्रत्येक लिस्टिंग के तहत एक विवरण है। आप नियंत्रित कर सकते हैं कि विवरण क्या कहता है। विवरण क्या कहता है, इसे नियंत्रित करने के लिए आप एसईओ प्लगइन का उपयोग करते हैं। हालांकि, मुझे पृष्ठों के साथ काम करने के लिए इस प्रकार के प्लगइन्स में से एक नहीं मिला है। वे केवल पदों के साथ काम करते हैं। एसईओ का मतलब सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन है कि आप प्रत्येक वेबसाइट पृष्ठ बना रहे हैं और न केवल वेबसाइट को समग्र रूप से गूगल जैसे खोज इंजनों के लिए आसान, आपकी वेबसाइट पृष्ठों को इंडेक्स करना और आगंतुकों के लिए आपकी वेबसाइट खोजने में आसान है। एसईओ प्लगइन जो सबसे अधिक उपयोग करते हैं उसे योस्ट कहा जाता है। योस्ट आप वर्णन में क्या है नियंत्रित करने के लिए अनुमति देता है। हालांकि यह मुफ्त प्लगइन बहुत अधिक करता है। मैं आपको यह दिखाने नहीं जा रहा हूं कि इस वीडियो में इस प्लगइन का उपयोग कैसे करें, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा कि यह कैसा दिखता है। इस प्लगइन के रचनाकारों ने वीडियो ट्यूटोरियल बनाए। यदि आप जानना चाहते हैं कि इस प्लगइन का उपयोग कैसे करें, तो आप उनके ट्यूटोरियल देख सकते हैं। मैं नीचे दिए गए विवरण में इन ट्यूटोरियल के लिए एक लिंक डाल देंगे।
पोस्ट पर जाएं और नए ऐड पर क्लिक करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, विवरण जोड़ने के लिए यहाँ कुछ भी नहीं है। आइए योस्ट नामक प्लगइन को स्थापित और सक्रिय करें। प्लगइन्स पर जाएं और नए ऐड पर क्लिक करें। योस्ट टाइप करें। इंस्टॉल पर क्लिक करें। अब एक्टिवेट पर क्लिक करें। चलो एक नई पोस्ट जोड़ने के लिए वापस चलते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि अब एक जगह है जहां आप विवरण जोड़ सकते हैं। यहाँ एक सेल फोन और डेस्कटॉप दृश्य है जो गूगल या अन्य खोज इंजन दिखाएगा। उदाहरण के लिए, खंड में स्लग कहा जाता है। अगर मैं लिसा कॉफी हाउस टाइप करें, पूर्वावलोकन मेरी वेबसाइट के नाम के साथ मेरे द्वारा टाइप किए गए विवरण को दिखाएगा। अब मेटा विवरण नामक खंड में मैं टाइप लिसा अच्छी कॉफी है। पूर्वावलोकन इस विवरण को जोड़ता है। अब एक साधारण पोस्ट बनाते हैं जहां यह कहते हैं शीर्षक जोड़े, टाइप लिसा कॉफी हाउस। अब पोस्ट को कॉन्फ़िगर करते हैं। याद रखें, पेज उसी तरह काम करते हैं। दाईं ओर जहां यह साइड बार कहते हैं, राइट साइड बार पर क्लिक करें। अब ऊपर जाएं और पब्लिश पर क्लिक करें और नीचे क्लिक करें देखें पोस्ट पर। जैसा कि आप देख सकते हैं कि आपके पास दाईं ओर एक साइड बार है। वर्डप्रेस आपको साइडबार को लगभग अनुकूलित करने की अनुमति देता है, जैसे कि यह एक अलग स्वतंत्र पोस्ट है। मैं इस वीडियो में साइडबार को अनुकूलित करने के विषय में नहीं मिलेगा। याद रखें, यह वीडियो शुरुआती लोगों के लिए है। अब चलो वापस जाओ और कोई साइडबार करने के लिए साइडबार सेट। अब ऊपर जाएं और अपडेट पर क्लिक करें और सबसे नीचे क्लिक करें देखें पोस्ट। साइडबार अब चला गया है। दाईं ओर वापस और सामग्री लेआउट नामक अनुभाग में बॉक्स पर क्लिक करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, पोस्ट एक बॉक्स में समाहित किया जाएगा।
अगर मैं पूर्ण चौड़ाई स्लैश फैला क्लिक करें, पोस्ट पेज की पूरी चौड़ाई भर देगा। अधिकांश पोस्ट और पृष्ठ पूर्ण चौड़ाई स्लैश फैला रहे हैं। शीर्ष पर जहां यह पूर्वावलोकन कहता है, तीन विकल्प हैं: डेस्कटॉप, टैबलेट और मोबाइल। आपको हर एक का पूर्वावलोकन करना चाहिए, क्योंकि डेस्कटॉप पर कोई पोस्ट या पेज कैसा दिखता है, यह मोबाइल पर दिखने वाले से अलग हो सकता है। आपको पहले डेस्कटॉप संस्करण को जिस तरह से पसंद किया जाना चाहिए और फिर मोबाइल संस्करण में समायोजन करना चाहिए। यदि डेस्कटॉप संस्करण अच्छा लग रहा है तो इसका मतलब है कि 90% समय टैबलेट संस्करण भी अच्छा लगेगा। अब कुछ सामग्री जोड़ते हैं। आप एक ब्लॉक डालकर सामग्री जोड़ते हैं। दाईं ओर प्लस आइकन पर क्लिक करें। अब नीचे सभी ब्राउज़ करें पर क्लिक करें। जैसा कि आप देख सकते हैं कि आप सभी प्रकार की सामग्री जोड़ सकते हैं। आप संगीत की तरह ध्वनि फाइलें जोड़ सकते हैं, चित्र, वीडियो, YouTube video, Twitter आदि। चलो एक तस्वीर जोड़ते हैं। प्लस आइकन पर क्लिक करें, फिर इमेज पर क्लिक करें। इसके बाद मीडिया लाइब्रेरी पर क्लिक करें। अब जिस तस्वीर को आप जोड़ना चाहते हैं उस पर क्लिक करें। इसके बाद सिलेक्ट पर क्लिक करें। तस्वीर निकालने के लिए उस पर क्लिक करें और सबसे ऊपर तीन डॉट्स पर क्लिक करें, फिर ब्लॉक को क्लिक करें। तस्वीर में समायोजन करने के लिए तस्वीर पर क्लिक करें और नए नियंत्रण पॉप अप हो जाएगा। आप तस्वीर केंद्र कर सकते हैं। तस्वीर का किनारा बदलें। तस्वीर को छोटा या बड़ा बनाएं। जब किसी तस्वीर को एडजस्ट करने की बात आती है तो वर्डप्रेस आपको बहुत सारे विकल्प देता है। तुम सिर्फ हर एक के साथ चारों ओर खेलना है। आपने एक तस्वीर के साथ क्या किया, आप किसी भी तरह की फाइल के साथ कर सकते हैं।
हालांकि, जब वीडियो की बात आती है तो वर्डप्रेस कई समायोजन विकल्प प्रदान नहीं करता है। यह एक कारण है कि लोग पेज बिल्डर का उपयोग करते हैं। चलो एक वीडियो जोड़ें। वीडियो आइकन पर क्लिक करें। यूआरएल से डालने पर क्लिक करें। इसके बाद यूआरएल से फिर से डालने पर क्लिक करें। मैंने एक YouTube वीडियो पता जोड़ा। लागू आइकन पर क्लिक करना याद रखें। वीडियो के आकार को समायोजित करने का एकमात्र तरीका दाईं ओर जाना है और सामग्री लेआउट को बदलना है। हालांकि, यदि आप Elementor जैसे पेज बिल्डर का उपयोग करते हैं तो वीडियो की बात करें तो आपके पास अधिक समायोजन विकल्प होंगे। आप वीडियो के आकार को समायोजित कर सकते हैं। वीडियो को बाएं या दाएं ले जाएं। वीडियो पर एक तस्वीर ओवरले रखो। अगर आपको किसी पोस्ट या पेज पर बदलाव करना है तो बस सभी पोस्ट या सभी पेज पर जाकर उस पर क्लिक करें। पेज बिल्डर Elementor। Elementor एक फ्री पेज बिल्डर प्लगइन है। मुफ्त संस्करण आपको अपनी पूरी वेबसाइट बनाने की अनुमति देता है। यह ब्लॉक का अपना सेट होगा और यह आपको वर्डप्रेस के साथ आने वाले ब्लॉकों का उपयोग करने की अनुमति देता है। मैं आपको Elementor का उपयोग करने का तरीका नहीं दिखाने जा रहा हूं, लेकिन मुझे आपको यह दिखाने की आवश्यकता है कि वर्डप्रेस को यह कैसे बताया जाए कि थीम कमांड में है या यदि पेज बिल्डर कमांड में है। आप पूरी वेबसाइट के लिए या पेज बाय पेज आधार पर ऐसा कर सकते हैं। चिंता न करें, यह हिस्सा आसान है। आपको बस इसे करना याद रखना होगा। आइए Elementor नामक पेज बिल्डर के मुफ्त संस्करण को स्थापित और सक्रिय करें। प्लगइन्स पर जाएं और नए ऐड पर क्लिक करें। टाइप Elementor। इंस्टॉल पर क्लिक करें, फिर एक्टिवेट पर क्लिक करें।
अब वर्डप्रेस पेज बिल्डर में एक पोस्ट खोलें। यदि आप दाईं ओर जाते हैं तो आपको टेम्पलेट दिखाई देगा। यदि आप इस पर क्लिक करते हैं तो यह आपको Elementor को कमांड में होने देने का विकल्प देगा या विषय को इस एक पृष्ठ की कमान में देगा। अधिकांश समय आप Elementor पूर्ण चौड़ाई का उपयोग करेंगे। अब बाईं ओर जाएं और उपस्थिति पर क्लिक करें और फिर कस्टमाइज पर क्लिक करें। यह वह जगह है जहां आप अपने द्वारा बनाए गए हर पृष्ठ या पोस्ट के लिए डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन सेट करते हैं। क्लिक करें वैश्विक। इसके बाद कंटेनर पर क्लिक करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने सभी डिफ़ॉल्ट को पूर्ण चौड़ाई तक बढ़ाया है। अब मेरे द्वारा बनाए गए हर पृष्ठ या पोस्ट को पूर्ण चौड़ाई बढ़ाया जाएगा, जब तक कि मैं इसे नहीं बदलता। वर्डप्रेस पेज बिल्डर में पेज बाय पेज या पोस्ट बाय पोस्ट आधार पर। अब होम पेज सेटिंग नामक सेक्शन पर जाएं। यह वह जगह है जहां आप वर्डप्रेस को बताते हैं कि आपकी वेबसाइट का होम पेज या लैंडिंग पेज कौन सी पेज होगा। मान लें कि आपने अपनी सभी पोस्ट और पेज बनाए हैं। अब मेन्यू बनाने का समय आ गया है। नेविगेशन मेनू बनाने के लिए बाईं ओर जाएं और उपस्थिति पर क्लिक करें और फिर मेनू पर क्लिक करें। यह वह जगह है जहां आप नेविगेशन मेनू बनाते हैं। बाईं ओर आप चुनते हैं कि कौन सी पोस्ट और पेज मेनू का हिस्सा होंगे। दूसरी तरफ आप मेनू में पोस्ट और पृष्ठों का क्रम चुनते हैं। अब चलिए कस्टमाइज करने के लिए वापस जाते हैं। हेडर बिल्डर नामक सेक्शन पर जाएं। अब दाईं ओर प्राथमिक मेनू आइटम हटा दें। तीसरी पंक्ति में प्लस आइकन पर क्लिक करें और फिर प्राथमिक मेनू आइटम चुनें। ऊपर जाकर पब्लिश पर क्लिक करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, अब आपके पास नेविगेशन मेनू है। आइए वेबसाइट का पूर्वावलोकन करें। शीर्ष पर जाएं और साइट पर क्लिक करें।
जैसा कि आप देख सकते हैं, मेनू काम करता है। Elementor वेबसाइट में वीडियो ट्यूटोरियल हैं। ईमेल। अपनी वेबसाइट को एक ईमेल भेजने में सक्षम होने के बाद और डॉग वॉकिंग डॉट कॉम पर ग्राहक सेवाओं की तरह एक डोमेन नाम ईमेल पता होना दो अलग-अलग चीजें हैं। डॉग वॉकिंग डॉट कॉम पर ग्राहक सेवा की तरह ईमेल पता होने से आपके ग्राहक आपको ईमेल भेज सकते हैं और यह आपको उनके ईमेल का जवाब देने की अनुमति देता है। आपकी वेबसाइट को ईमेल भेजने में सक्षम होना चाहिए ताकि वह आपसे संपर्क कर सके। मालिक या निर्माता आपकी वेबसाइट को आपको बताने में सक्षम होना चाहिए। अगर किसी ने आपकी वेबसाइट में सेंध लगाने की कोशिश की, यदि प्लगइन्स किया गया है या अद्यतन करने की जरूरत है। वेबसाइट के मालिक या निर्माता के लिए पासवर्ड या पासवर्ड रीसेट खो दिया है। यदि आपके पास नए ग्राहक हैं, नए और वर्तमान ग्राहकों को संदेश भेजें, जैसे कि एक पुष्टिकरण ईमेल। अपनी वेबसाइट पर ग्राहकों के लिए पासवर्ड या पासवर्ड रीसेट खो दिया है। यदि आप अपना पासवर्ड, मालिक या निर्माता बदलना चाहते हैं या एक नया उपयोगकर्ता जोड़ना चाहते हैं। अमेज़न एडब्ल्यूएस ACS ईमेल भेजने की क्षमता के साथ अपनी वेबसाइट प्रदान करता है। इसके अलावा यह मुफ्त है। इसके अलावा WP Offload ACS नामक मुफ्त प्लगइन आपकी वेबसाइट पर अमेज़न ईमेल सेवा स्थापित करेगा। वेबसाइट ईमेल dash WP offload ACS tutorial के लिए जीमेल का उपयोग करके छोड़े जाने वाले YouTube video अपनी वेबसाइट पर अमेज़न ईमेल सेवा को स्थापित करने और सेटअप करने के तरीके को समझाने में एक अच्छा काम करता है। हालांकि यह वीडियो अंग्रेजी में है। मैं नीचे दिए गए विवरण में इस वीडियो का लिंक छोड़ दूंगा। यदि आप कुछ भी बेचने के लिए अपनी वेबसाइट का उपयोग करना चाहते हैं तो आपके पास गोपनीयता नीति पृष्ठ होना चाहिए। कैलिफोर्निया इंटरनेशनल लॉ, गूगल के एडसेंस, अमेज़न एडब्ल्यूएस ACS सभी एक गोपनीयता नीति पृष्ठ की आवश्यकता है। दरअसल वर्डप्रेस में एक खास जगह है जहां आप वर्डप्रेस बताते हैं कि प्राइवेसी पॉलिसी पेज क्या पेज है।
वर्डप्रेस में सेटिंग्स में जाएँ और गोपनीयता पर क्लिक करें और फिर आप देखेंगे कि गोपनीयता नीति पृष्ठ कहाँ रखना है। मैंने एक साधारण वेबसाइट पेज बनाया जो मैंने क्या लिखा है कि मुझे अमेज़न रेत बॉक्स से बाहर हो गया की एक प्रति है और जहां अमेज़न पचास हजार ईमेल करने के लिए मेरी सीमा में वृद्धि हुई। मैं नीचे दिए गए विवरण में इस सरल पृष्ठ का लिंक डाल दूंगा। इसके अलावा इस सरल वेबसाइट पेज में मेरे द्वारा बनाए गए गोपनीयता नीति पृष्ठ और मैंने बनाए गए एक नियम और शर्तों पृष्ठ के लिंक हैं। यह पेज कोई सार्वजनिक पेज नहीं है, लेकिन अगर आप सर्च बार में लिंक चिपकाते हैं तो पेज को पॉप अप करना चाहिए। मैं लेखकों की सबसे बड़ी नहीं हूँ, तो सुनिश्चित करें कि आप इसे बदलने के लिए अपनी ज़रूरतों को फिट करते हैं। मैं नीचे दिए गए विवरण में इस पृष्ठ का लिंक डाल दूंगा। ये सभी पेज अंग्रेजी में हैं, लेकिन अगर आप डीप एल डॉट कॉम नामक वेबसाइट का इस्तेमाल करते हैं तो वेबसाइट इन पेजों को लगभग किसी भी भाषा में ट्रांसलेट कर देगी। आप किसी भी दस्तावेज को किसी भी भाषा में अनुवाद करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट शब्द का उपयोग भी कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट शब्द पूरे दस्तावेज या इसके कुछ हिस्सों का अनुवाद करेगा। हालांकि इसका उपयोग करने के लिए आपके पास इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। माइक्रोसॉफ्ट शब्द के शीर्ष पर समीक्षा पर क्लिक करें और बाईं ओर आप अनुवाद देखना चाहिए। माइक्रोसॉफ्ट शब्द और कई अन्य अनुवाद सॉफ्टवेयर गलतियां करता है। इसका कारण यह है कि वे न केवल अनुवाद करते हैं, बल्कि वे एक व्याख्या भी करते हैं। इसलिए अनुवाद को डबल चेक करें। बाकी आत्म-व्याख्यात्मक है। सभी अनुवाद सॉफ्टवेयर एक सौ प्रतिशत सटीक नहीं है। वे सब अनुवाद गड़बड़, इसलिए गलतियां होंगी। वे सभी अनुवादों को गड़बड़ करते हैं क्योंकि वे न केवल अनुवाद करते हैं, बल्कि अनुवाद की व्याख्या भी करते हैं। उदाहरण के लिए, यदि मैं निम्नलिखित टाइप करता हूं और क्या इसका पोलिश में अनुवाद किया गया है, मुझे यही मिलता है। शीर्ष पंक्ति को देखो। अगर मैं इसे फिर से टाइप करता हूं, केवल शीर्ष शीर्षक के साथ, मुझे एक अलग अनुवाद मिलेगा।
मुझे कोई सदस्यता संस्करण नहीं मिला। Mac के लिए इसकी लागत डॉलर सत्तर है और PC के लिए इसकी लागत डॉलर एक सौ पचास है। यह 2021 PC और Mac दोनों पर काम करता है। मैं नीचे दिए गए विवरण में लिंक छोड़ दूंगा। यदि आप Microsoft Office खरीदते हैं तो मुझे कोई पैसा नहीं मिलता है। मुझे लगा कि मेरे जैसे लोग हैं जो मासिक सदस्यता का भुगतान नहीं करना चाहते हैं और Microsoft Office का उपयोग करने के लिए इंटरनेट पर निर्भर हैं। कृपया सदस्यता लें, क्लिक करें। धन्यवाद।